हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है staticgk की सीरीज में। और आज हम बात करने वाले हैं पब्लिक सेक्टर बैंक्स और उनके हेड ऑफिस को याद करने की ट्रिक के बारे में, क्योंकि आप जानते हैं कि एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, पुलिस, हर एक एग्जाम के अंदर सरकारी बैंक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल न्यूज़ में है और इनको प्राइवेटाइज करने की सरकार की कोशिश लगातार जारी है। तो रिमेनिंग जो गवर्नमेंट बैंक्स हैं हमारे देश के, वो कितने हैं, कौन से हैं और उनको किस तरह आप याद करेंगे, चलिए देखते हैं इस सीरीज के अंदर हम लोग। पहला पॉइंट आप देखेंगे यहाँ पर, जितने भी सरकारी बैंक हमारे पास आते हैं ये कुल बारह बैंक हैं, जिसका मतलब ये है कि इनके अंदर जो शेयर होल्डिंग है गवर्नमेंट की वो फिफ्टी परसेंट या इससे अबव होगी। और याद रखें इन बारह बैंकों के अंदर बेहद आसानी से आप याद कर सकते हैं। सबसे पहले देखेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है हमारे पास, इसके बाद सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का नाम है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का नाम है और उसके बाद बैंक ऑफ इंडिया का नाम है फिलहाल। तो ये चार बैंक है और इन चारों के लास्ट में हमें इंडिया वर्ड दिखाई देता है। बस आपको इतना याद रखना है कि जिसके लास्ट में इंडिया आता है उसका हेड ऑफिस आपका मुंबई में होगा। तो ऑब्वियस है आपने इस तरह से चार नाम याद कर लिए, बारह में से चार नाम आपको याद हो चुके हैं, मुंबई यानी इंडिया से रिप्रेजेंट हो। इसके बाद हमारे पास है Punjab national bank, Punjab and Sind bank, यानी ये दोनों बैंकों के लिए आपको याद रखना है कि इसका जो मुख्यालय है आपका ये नई दिल्ली के अंदर होने वाला है। तो इस तरह से आपको पता है कि जहां पंजाब आएगा वहां नई दिल्ली होगा, यानी दो में आपके छह पॉइंट पूरे हो चुके हैं। इसके बाद आपका इंडियन ओवरसीज और इंडियन बैंक, ये दोनों आपके पास सरकारी हैं और जहां इंडियन आता है वहां चेन्नई आंसर होगा आपका। तो बेहद आसानी से आपने इस बात को याद किया है। ये टोटल तीन स्टेटमेंट याद करके आप आठ बैंकों के हेड ऑफिस याद कर चुके हैं अभी। इसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा का नाम आता है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र का नाम आता है। ये बड़ौदा खुद एक शहर का नाम है, महाराष्ट्र खुद एक राज्य का नाम है। तो बड़ौदा शहर ही है यहाँ पर इसका मुख्यालय, जिसे वडोदरा कहा जाता है। तो वडोदरा का ही दूसरा नाम वडोदरा रख दिया गया, गुजरात के अंदर आता है ये। और अगर महाराष्ट्र की बात करें तो पूरा एक राज्य है और इस महाराष्ट्र का शहर है पुणे, जहां पर इसका हेड ऑफिस आपको मिलेगा। ये बेहद आसानी से आप याद कर लेंगे। और उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ किसकी, तो यूको बैंक आता है, जहां यूको यानी कि यूनाइटेड कमर्शियल बैंक, जहां यूनाइटेड आता है वहां कोलकाता। इससे पहले एक यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया हुआ करता था, तो वो भी कोलकाता में था, लेकिन अब वो नहीं रहा, इसलिए वो ट्रिक से दूर हो गया हमारा। तो ये यूको बैंक आपको याद करना है कि ये कोलकाता में है हमारे यहाँ। और इसके बाद अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर केनरा बैंक की, तो आपको पता है कि ये कहीं लॉजिक फिट नहीं हो रहा, तो यहाँ पर कुछ नया शहर आप ढूंढिए जहां पर हेड ऑफिस आपके अकॉर्डिंग होना चाहिए, लेकिन नहीं मिला।
वो है कि आपका पास बेंगलुरु। तो बिल्कुल आपको याद रखना इस तरह से ये 12 सरकारी बैंक बेहद इजी तरीके से आप याद कर सकते हैं। और ये एक छोटी सी ट्रिक आपके पास, इंडिया मुंबई से होगा, पंजाब दिल्ली से होगा, इंडियन चेन्नई से होगा, किसी शहर या राज्य का नाम तो उसी से संबंधित आप ढूंढ लेंगे। उसके अलावा यूको बैंक कोलकाता का और केनरा बैंक बेंगलुरु का होगा। होपफुली ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा आपके एग्जाम के अंदर। इस तरह के बहुत सारी क्लासेस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाकर सारी क्लासेस देख सकते हैं, एयरपोर्ट्स के बारे में, पार्लियामेंट्स के बारे में, सेंट्रल बैंक्स के बारे में, वेरियस पोर्ट्स के बारे में भारत के, और भी बहुत कुछ आपको मिलेगा यहाँ। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much everyone.